आप सभी का आज की तिसरे सत्रों में स्वागत है आज हम एरोबिक्स, शवासन और प्राणायम की छोटी सी वेजी करेंगे आज आपके साथ कितन भगास्या है जो आपको एरोबिक्स करवाएंगे तो आएए हम शुरुवार प्राठना से करते हैं फिर हम सब एरोबिक्स की क्रिया में जुड़ेंगे दोनों हाथों की स्थिति नमस्कार में आखे बंद कर लीजिये और खाव पुर्णभु कर राठना की विदिय में जुड़ेंगे असतुमा साथगा मया तमसुमा योतिर्गा मया मृत्योर्वा अम्रितंगा मया अं शांति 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 ही सभी के अच्छे स्वास्थे के लिए भाव से प्राठना करें दुन्या का हर व्यक्ति स्वास्थ हो आपके परिवार का हर सदस्य स्वास्थ हो आप स्वास्थ हो सबका भला हो सबका मंगल हो नीरे से आँखे खुल लीजिए हम 30 मिनौत तक aerobis करेंगे जिन में यदे आपको कमर की कोई समष्या हो रेदे की कोई समष्या हो कुटनू के दर्द की कोई समष्या हो तो आपको आपके अनुकलता से यह aerobis की करिया करनी है किसी भी एरोबिक्स के स्टैप में आपको जवर्जस्ती नहीं करनी जब भी आपको ऐसा लगे कि आप ठक चुके हो तब आप खड़े रहे जाना या तो बैठ जाना फिर आपकी ठकान जब उतर जाए तब फिर से आप एरोबिक्स के साथ जुड़ जाना हाई हम शरू करते हैं 30 मिन के लिए एरोबिक्स पर भी आपसा कर रहे हैं मस्फम शरू करता है याप माद सुरे पर न man परन परर बाहे हाँ लिए भूण कर दो, कर दो, को बुर्य को डो को बज़ हो सिना ज़ कि अ कि less हुआ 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 использовать झाल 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 य। य। झाल यान झाल यांदे अपने शरीड पर शरीर में चल रही तेज सांसों की गति पर रिदे की तेज धड़कन पर मैसुस करें अपने शरीर में आपको जो उर्जया का अनुभू हो रहा है एरोबिक्स की यह क्रिया हमें अधिक शक्ति से बर देती है जो युवान है जो शक्ति सालिए है वह जब एरोबिक्स करते है तो पुरा शरीर शरीर की हर नस नाड़ी गतिशिल हो जाती है तो वह सारी प्रक्रिया को मैसुस करें जो सौमिद्नाए अभी फिल हाल आपके शरीर में हो रही है अब हम शवासन शुरू करेंगे तो सबसे पहले आपका जयान दाएं पैर के तलवे पर बंद आँखों सी ही मैसुस करें अपने ताएं पैर को पैर के तलवे को वह रिलेक्स है वह सितिल है मैसुस करें ताएं पैर के पूरे पंजे को और भाव करें वह रिलेक्स हो रहा है उनकी ठकान दूर हो रही है अब ध्यान दे अपने ताएं टकने पर मैसुस करें दाएं पैर का तकना बिल्कुल रिलेक्स है दाएं पिंडली पिंडली की हर नस नाड़ी या हर मास पेशी बिल्कुल सितिल है वह भाव करें दाएं घुटना दियान दे अपकर दाएं घुटना शितिल है दाएं पैर की जहरा पूरा पैर बाएं पैर पर ध्यान दे बाएं पैर का तलवा शितिल है अधीक से अधीक शितिल हो रहा है इनमें बिल्कुल सनाव नहीं दाएं पैर का पूरा पंजा तकना और पाएं पिंडली खुटना और जंगा पूरा पैर शितिल है या भाव करें दाएं हाथ के हाथ खेली कलाई कौन ही परकंदा बिल्कुल सितिल बाएं हाथ के अधेली कलाई कौन ही परकंदा बिल्कुल सितिल है पीठ पर रेड़ पर आपका ज्यान केंद्रित करें और भाव करें मेरी रेड बिल्कुल विसराम के वस्था में है रेड के हर जोड को विसराम मिल रहा है अब आपका ध्यान ना भी पर ले आए मैसूस करें पेट का हर अव्यव स्वास्त है जैसे किड्नी लिवार हां स्वादू पिंग गर्भाशाई यानि शरीर में पेट में जो भी अव्यव है वह पुद्रदी धंसे काम कर रहा है बिल्कुल स्वास्त है अब आपका ध्यान छाती पर ले आए मैसूस करें छाती का हिस्सा बिल्कुल स्वास्त है स्वास्त है मेरे दोनों फैंफडे जिन में सांसों की प्रक्रिया खुद्रती रूप में चल रही है क्यूकि मैं नीमित रूप से योग प्राणायम की प्रक्रिया करता हूँ करती है आपका ध्यान रिदे पर ले आए जो छाती के पाएं हिस्से पर है और मैसूस करें मेरा रिदाई रिदे की हर धड़कन हर मास पेशी और उनमें चल रही खुन की प्रक्रिया बिलकुल खुद्रती धंसे चल रही है अब आप का ध्यान आपके चेहरे पर ले आएं मैसूस करें मेरी चेहरे के हर मास पेशी आराम की अवस्था में है इनमें बिलकुल भी तनाव नहीं मैं बिलकुल प्रसंद हूँ आपका ध्यान के लित करें माथे के हिस्ते पर और मैसूस करें दिमाग की सारी प्रक्रिया शरीर को ठीक धंसे चला रही है मेरा दिमाग दिमाग का हर हिस्सा गुद्रती धंसे गतिशील है मैं तनाव से मुक्त हूँ बिलकुल स्वास्त हूँ बिलकुल रिलाक्स कूँ मुक्त हूँ मैं भाई से मुक्त हूँ इस हूँ झाल झाल धीरे से हम शवासन की क्रिया को छोड़ेंगे अपनी अनुपलता से आप दाई और से करवत लेकर बैठ जाओ पाल्सी लगा कर बैठ जाओ आपको जो आशन अनुपल होए वह आशन में बैठ जाओ हमने जो प्रणायम की दो विद्या कल सेखी थी वह प्रणायम की विद्य हम आज दोहराएंगे क्योंकि प्रणायम हमारे इम्मूटी सिस्टम को मजबुत बनाने के लिए आवश्चक है जो हमें गहराई से हमारे भीतर की और मूड़ती है अगर आपको कल की क्रिया याद न रही हो तो देखकर यह क्रिया में अवश्च जुड़े कल हमने बात की थी कि प्रणायम की यह विद्य जब हम दोहराए तक किस-किस व्रिक्ति को किस प्रकार का ध्यान रखना है जैसे कि अब हम पहले बस्तिका की क्रिया करने वाले है तो जिसमें हमें अगर आपको हाई ब्लड पेशर है तो धिमी गती से करना है हाड़की कोई समस्या है तो भी आहिस्तागती से करना है वह सब हम कल सीखे थे तो उसका खयाल रखना उसके तीन सरण होंगे बस्त्रिका के फिर थोड़ी देर के लिए अनुलू मिलूम प्राणायम की विधी होंगी और फिर हम हमारे स्रिशन को समावन के और ले जाएगे आप पाल्थी लगा गर भी बैठ सकते हैं अर्थपद्ना सन्में भी बैठ सकते हैं जैसे आपका शरीर अनुलूम कल भी हमने बात की थी प्राणायम के द्वारान हमेरे इड़ से सीधे बैठना है अगर आपको खयाल ना आए तो आँखे खुल कर गी भी आप यह प्राणायम को देख कर गर सकते हैं अगर कल के सत्र में आप प्राणायम को समझ गए है तो बंद आँखों से ही करना बैठर है यह प्राणायम हमारे शर्फडो को नाट के धंग से मजबुताए प्रतान करवाता है तो 20 का राण करेंगे कल हमने 10 स्वास का राण किया था 20-20 स्वास के 3 राण करेंगे भस्तरी का प्राणायम जो है दोनों हाथों की स्थिती मुठ्टी बांध लीजिए अगर आपको खयाल ना आये तो खुली आँखों से बाकी बंद आँखों से यह कोई केवल हाथों की प्रक्रिया नहीं है यह सांसों की गती है मेरे इन कहते हैं आपको हाथ उपर क्या और करने है और काउंट गिनते ही हाथ की मुठ्टी ऐसे ही बांध लेनी तो हम शुरू करेंगे In 1, in 2, in 3, in 4, in 5, in 6, in 7, in 8, in 9, in 10, in 1, in 2, in 3, in 4, In 5, in 6, in 7, in 8, in 9, in 10, दोनों हाथों को गुट्टों पर रख लेजिए, हथे लिए उपर के और, और आपका ध्यान शान्त चलती सांसों पर, मैसुस करें सांसों की गति को, ध्यान रहे, योग आसन हो, या प्राणायम हो, हमें हमारे शरीर के साथ, जोर्ज बज़स्ती नहीं करनी, और फिर, जितना हो सके उतना, आसन एवं प्राणायम के साथ, हमारा शरीर, शरीर के साथ साथ, हमारा मन दी कैंद्रिज होना चाहिए, ताकि हम, हमारे भीतर के जगत को मैसुस कर सके, या साथ ना में डूग सके, भीतर के परमानंग में डूग सके, इसलिए आपका मन दी या साथ ना में कैंद्रिज होना चाहिए, दूसरी साइकल, स्थेते बना लिजिए, उसी प्रकार, बेश काउंड के साथ, बेश सांसों की गति, जब आप हाथ को उपर के वार करें तब, तेजी से आपको सांस लेनी है, और तेजी से सांस, हाथ नीचे आये तब छोड़नी है, शुरू करते हैं, in 1, in 2, in 3, in 4, in 5, in 6, in 7, in 8, in 9, in 10, in 1, in 2, in 3, in 4, in 5, in 6, in 7, in 6, in 7, in 8, in 9, in 10, फिर से दोनों हाथों को गुटनों पर, बिल्कुल स्थिर और शान मन में भाव करें, प्राणाम की या क्रिया से, मेरे फैंफड़े अधिक से अधिक स्वास्त हो रहा है, मजबुत हो रहा है, अगर इन में जरा से भी खराबी है, तो वा दूर हो रही, कही प्रकार की बिमारियों का समाधन यह प्राणाय दे सकता है, और साथ ही साथ, हमें भीतर की अनंत शान्ति का अनुभव करवा सकता है, तीसरा राउंड, अंतिम राउंड, बेश्च स्वास्थ, आपका पूरा ध्यान सांसों की गति के साथ, पूरी तरह से आप यह साथना में शामिल हो जाओ, in 1, in 2, in 3, in 4, in 5, in 6, in 7, in 8, in 9, in 7, in 1, in 2, in 3, in 4, in 5, in 6, in 7, in 8, in 9, in 6, तीस सकंड के लिए बिलकुल स्थिर, थोड़ी ही देर में हम प्राणायम की दूसरी क्रिया, अनुलूम विलूम की क्रिया शुरू करेंगे, तो हम दूसरा प्राणायम, अनुलूम विलूम प्राणायम करेंगे, जो प्राणायम अद्बुद है, हमारे मन के शांति के लिए, हमारे रिदे के स्वास्थय के लिए, हमारे रक्त के शुद्धी के लिए, यह प्रणायम जैसे कल हमने दिया था सोहम साउंड के साथ वैसे ही करना है जब शो सब्द सुनाई दे तब आपको सांस लेनी है जब हम सब्द सुनाई दे तब आपको सांस छोड़ीनी है और दोनों सांसों के मात्रा भरने के मात्रा और बाहर छोडने के मात्रा समान रहनी चाहिए जब आप शुरू करें प्रणायम तब बाई नासिका से शुरू करना है और जब प्राणायम पुरा हो तब बाई नासिका से ही प्राणायम पुरा होना चाहिए फिर से आपको एक बार याद दिला दू आपको उप्योग दायें हाथ का करना है बायें से सांस लेनी है दायें छोड़नी है फिर दायें से लेनी है और बायें छोड़नी है वैसे लगाता हमको पांच मिट तक यह प्राणायम करना है तो आईए शुरू करते हैं यह प्राणायम साहं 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 हम सा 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 हम हम सा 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 हम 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 दोनों हाथों की स्थिती नमस्कार मुद्रा में तीसे सत्र का हम यहां पर समापन करते हैं अस्तुमा सा साघ्गा माया तामसुमा सा जोती गामाया नुथ्योर्मा अम्रितम गावाया आप सभी के अच्छे स्वासिक लिए हम परमात्मा से प्राइपना करते हैं कल चौथे सत्र में हम सुरी नमस्कार एवन प्राणायम की विदी सिखेंगे तो आप अवश्य हमारे साथ जोड़े रहे और अधिक से अधिक लोगों को या संदेश बेजे ताकि वह भी हमारे साथ जोड़ सके और या सत्र का लाग उठा सके प्रणाम कि अवश्य हमारे साथ जोड़े प्राणायम का लाग भी हमारे समय और अव्याम प्राणायम की विदी सिखेंगे यारे समय बेज़े प्राणायम झाल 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 झाल